हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो अपना जो टॉपिक चल रहा था उसी के आसपास ये बोल सकते हैं रिलेटेड ये आपका टॉपिक होगा, ठीक है ना। इसमें भी लगभग आपको वही चीज पूछी जाएगी जो अपने लास्ट चैप्टर में कर चुके हैं, निष्कर्ष यानी कथन निष्कर्ष वाले में, ठीक है। इसमें भी वही चीज है, ज्यादा कोई भी डिफरेंट नहीं है। जैसे पहला क्वेश्चन है, कथन दे रखा आपको कि राज्य सरकार ने अगले वर्ष तक पांच हजार शिक्षकों की नियुक्तियों का निर्णय किया है। अब आपको एक चीज इसमें थोड़ा सा खुद का क्या दिमाग लगाना है कि कथन से भीतर कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपको डायरेक्ट नहीं दे रखी। भाई कथन में कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपको डायरेक्ट नहीं दे रखी, लेकिन आपको कथन को देखकर उन चीजों को समझना पड़ेगा कि कौन से क्या दे रखे हैं। जैसे बात करूं मैं, कथन पहला आपको यह दे रखा है पहले क्वेश्चन में कि राज्य सरकार ने अगले वर्ष तक पांच हजार शिक्षकों की नियुक्तियों का निर्णय लिया है। स्टेटमेंट है कि the statement government has determined, ठीक है, to appoint five thousand teachers by next year, ठीक है ना। तो इसमें पूर्व धारणाएं आ जाती है, इसमें आपके कथन और क्या आ जाती है, पूर्व धारणाएं का मतलब है कि इससे क्या संबंध निकलता है। आपको पहले का सोचना है कि भाई ऐसा क्या हुआ कि आपके कथन में ये आ गया, ठीक है ना, पहले का सोच के करना है। जैसे पहला है, राज्य में पांच हजार अतिरिक्त शिक्षकों के लिए पर्याप्त स्कूल है। There are enough schools in the state for five thousand teachers. भाई उन्होंने वैकेंसी निकाली है टीचर के लिए, उसने क्या निकाली है, वैकेंसी, नियुक्तियों का डिसीजन लिया है, तो इसका मतलब स्कूल में टीचर की जरूरत है, तभी तो लिया है, ठीक है ना। तो बिल्कुल पूर्व धारणा का मतलब है इससे इसका क्या लिंक है, टीचर चाहिए इसका मतलब स्कूल में जगह खाली है, तो बिल्कुल सही है ये तो। आई बात समझ में। दूसरा है there are enough schools in the state for give for five thousand teachers, ये तो पहला हो गया। हो सकता है योग्यता प्राप्त उम्मीदवार आवेदन करने में रुचि नहीं ले।
क्योंकि हो सकता है कि सरकार इतनी बड़ी संख्या में शिक्षकों की नियुक्ति ना करे, ऐसा कभी नहीं होता ना। अगर सरकार ने वैकेंसी निकाली है पांच हजार टीचर की, तो इसका सीधा सा मतलब है कि उनको पांच हजार टीचरों की क्या है, जरूरत है, ठीक है ना। तो इसका आपका पहला तो सही हो जाएगा, लेकिन दूसरा आपका इसके अंदर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो पहला सही, दूसरा गलत, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, इसमें दे नहीं रखा, पहला इसमें मिसप्रिंटिंग है ना, आपको ऑप्शन नहीं दे रखे, तो कौन सा हो जाएगा, पहला बिल्कुल सही, दूसरा गलत हो जाएगा। यही आपका इसका आंसर हो जाएगा। आगे देखो, कथन दे रखा है किसी शिक्षित व्यक्ति के जीवन मूल्य अशिक्षित व्यक्ति से भिन्न होंगे। The ethics of life for a literate person will be different from those for an illiterate one. यानी कोई भी एजुकेट व्यक्ति है, शिक्षित व्यक्ति है, उनका जीवन मूल्य अशिक्षित व्यक्ति से अलग होगा। बिल्कुल सही बात है भाई, शिक्षित और अशिक्षित में फर्क तो होगा उनके रहन सहन में, दैनिक जीवन में, बातचीत में, सब में कोई ना कोई आपके फर्क जरूर होगा, ठीक है ना। तो आपको मान्यताएं देखनी है कौन सी सही है। शिक्षा का किसी व्यक्ति के जीवन मूल्यों पर प्रभाव पड़ता है, बिल्कुल पड़ता है। एजुकेशन से तो किसी भी व्यक्ति के जीवन पर बहुत प्रभाव पड़ता है ना, बहुत प्रभाव पड़ता है। तो पहला तो आपका बिल्कुल सही है। दूस यानी education effects on one's life, प्रत्येक व्यक्ति के लाइफ में एजुकेशन का बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है ना। जरूरी नहीं है कि हर एजुकेटेड व्यक्ति नौकरी लगे, सर्विस लगे, लेकिन उसके जो दैनिक जो उसके जो है ना चेंज, वो बहुत ज्यादा बदलाव आ जाता है। किसके कंपेयर, अशिक्षित व्यक्ति के कंपेयर, ठीक है ना। दूसरा है एक अशिक्षित व्यक्ति का कोई जीवन मूल्य नहीं होता, इसके अकॉर्डिंग तो बिल्कुल नहीं होता कि भाई अशिक्षित व्यक्ति है उसका क्या जीवन मूल्य होगा, वो ना तो ज्यादा किसी के बारे में कुछ सोच पाएगा ना कुछ कर पाएगा, ठीक है ना। और उसने साफ साफ ऊपर बिल लिख भी रखा है, क्या लिखा है कि शिक्षित व्यक्ति का जीवन मूल्य अशिक्षित व्यक्ति से भिन्न होता है, ठीक है। There are not ethics of life for an uneducated personal, बिल्कुल पर्सन बिल्कुल सही है। तो इसमें कौन सा हो जाएगा आपका, केवल मान्यता फर्स्ट अंतर्निहित है, ओनली कौन सा एज्यूमेशन फर्स्ट इज करेक्ट, यानी पहला आपका बिल्कुल सही है, लेकिन दूसरे के बारे में आप बोल सकते हो कि दूसरा क्या है, गलत है। आगे चलें, तीसरा देखते हैं क्वेश्चन। तीसरा क्या दे रखा है भाई आपको? तीसरा क्वेश्चन दे रखा है, स्टेडियम में घुसने से पहले यह सूचना पढ़े, read the instruction before entering the stadium. इसकी मान्यताएं आपको क्या दे रखी है? लोग शिक्षित है, पीपल आर एजुकेटेड, कोई भी अंधा व्यक्ति स्टेडियम नहीं आता, any blind person does not come to the stadium, ठीक है ना। इसके बारे में आपके क्या विचार है, ठीक है ना। तीसरे के बारे में आप क्या कहना चाहोगे भाई? दो आपको चीजें दे रखी है, आपको ये बताना है कि इसमें कौन सा है। तो उसने देखा है कि स्टेडियम में घुसने से पहले ये सूचना पड़े, इसका मतलब क्या हुआ कि कोई भी सूचना यह मानकर लिखी जाती है, क्या मानकर कि लोग लोग इसे पढ़ सके। भाई कोई भी इंफॉर्मेशन अपने को देनी है तो अपने क्यों लिखते हैं कि लोग इसको पढ़ सके, तो लोग शिक्षित है, पीपुल आर, ठीक है ना। दूसरा, कोई भी अंधा व्यक्ति स्टेडियम नहीं आता, तो आपका दोनों क्या हो जाएंगे इसके अकॉर्डिंग सही हो जाएंगे, ठीक है ना। मान के तो हम नहीं चलाने कि सभी लोग शिक्षित है, इसलिए हमने क्या किया, वहां कुछ निर्देश लगा दिए जो हम ये मान के चल रहे हैं कि वो पढ़ सकते हैं इसको, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, सी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट में क्या आएगा। आगे देखो, इसमें आपका कौन सा हो जाएगा, सी नंबर आपका बिल्कुल सही। मान्यताएं फर्स्ट व सेकंड दोनों ही अंतर्निहित है। कौन सी करेक्ट है? First and second both are correct, दोनों आपकी सही है। नेक्स्ट है, इस प्रश्न में एक कथन दिया गया है जिसके आगे दो पूर्वानुमान फर्स्ट और सेकंड निकाले गए हैं, बिल्कुल है। आपको विचार करना है कि वह वक्तव्य सत्य है, चाहे वह सामान्यता ज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत होता हो। आपको निर्णय करना है कि दिए गए कथन में से कौन सा निश्चित रूप से सही पूर्वानुमान निकाला जा सकता है, ठीक है ना। आपने उत्तर को ए, बी, सी या डी से निर्दिष्ट कीजिए।
In the following questions a statement is given and then two assumptions first and second are given. You have to consider the statement as true though it seems to be different from the actual fact. Then determine which of the assumptions can be definitely correct. Mention your answer as A, B, C or D. ठीक है ना, आपको कुछ दिए गए हैं, उससे आपको निकालने हैं कि दोनों पूर्वानुमान में कौन सा सही होगा। देखो क्या दे रखा है, जनसक-, जनसंख्या सबसे बड़ी प्रदूषक है, क्या यह सही है? जनसंख्या, population is the major pollution factor. आगे आपको दे रखा है कि बढ़ी हुई जनसंख्या सबसे बड़ा संसाधन है, the increased population is the major resource. दूसरा है निरक्षर जनसंख्या गंदगी और हीनता की जनक है, literature population is the creator of poverty dirtiness. ठीक है ना। अब इसमें देखो आपने कि जनसंख्या सबसे बड़ी प्रदूषक है, इसका मतलब क्या हुआ कि जो शिक्षित है उनको तो पता होगा कि भाई क्या चीज है क्या नहीं है। जनसंख्या बढ़ेगी तो प्रदूषण अपने आप बढ़ेगा, जगह कम पड़ेगी, जगह कम पड़ेगी तो गंदगी ज्यादा फैलेगी, गंदगी ज्यादा फैलेगी तो प्रदूषण होगा, ये चीज सबको पता है। तो पहला तो क्या हो गया, बढ़ी हुई जनसंख्या सबसे बड़ा संसाधन है, बिल्कुल नहीं है। दूसरा क्या हो गया, मेजर रिसोर्स है क्या, नहीं है। दूसरा है निरक्षर जनसंख्या गंदगी और हीनता की जनक है, बिल्कुल है। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, B is a correct answer. ठीक है ना। बी में क्या दे रखा है, केवल सेकंड ही निहित होगा, सेकंड इज करेक्ट होगा, आगे का हम बल नहीं बोल सकते पहले का। तो पहला गलत हो गया, दूसरा आपका क्या हो गया, सही हो गया। आगे चलें, देखते हैं बी, इसमें बी हो गया। ठीक है, आगे देखो, एक वक्तव्य दिया गया है जिसके आगे दो पूर्वानुमान फर्स्ट और सेकंड निहित है या निकाले गए हैं। आपको विचार करना है कि व्यक्तित्व सत्य है चाहे वह सामान्यतः ज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत होता हो। आपको निर्णय करना है कि दिए गए पूर्वानुमानों में से कौन सा निश्चित रूप से सही वक्तव्य निकाला जा सकता है। अपने उत्तर को दिए हुए चार विकल्पों में से निर्दिष्ट कीजिए। ठीक है ना, बात वही है कि आपको इस बार भी कुछ स्टेटमेंट दे रखा है और उस स्टेटमेंट को आपको क्या करना है, बिल्कुल सत्य मानना है, चाहे वो आपका सत्य है या नहीं है रियल में, लेकिन उसको आप मानोगे क्या, बिल्कुल इसको ट्रू मानोगे। क्या दे रखा है स्टेटमेंट, यदि खेल कूद को अधिक प्रोत्साहन दिया जाए, यदि खेल कूद को अधिक प्रोत्साहन दिया जाए तो भारतीय ओलंपिक प्रतियोगिताओं में अधिक स्वर्ण पदक जीत लेंगे। ठीक है ना, भारतीय ओलंपिक प्रतियोगिताओं में अधिक स्वर्ण पदक जीत लेंगे, गोल्ड मेडल। ठीक है ना, if sports are encouraged more the Indians will win more gold medal in the Olympics games. बिल्कुल सही बात है भाई, कुछ तो हम जीत ही रहे हैं। अधिक का मतलब क्या हुआ कि ऐसा नहीं है कि अभी हम एक भी गोल्ड मेडल नहीं जीत रहे, अभी हम कुछ गोल्ड मेडल जीत रहे हैं, लेकिन अगर हम इसको और अधिक प्रोत्साहन दे दें तो और ज्यादा गोल्ड मेडल हमें मिल जाएँगे। पूर्वानुमान क्या है, भारतीय स्वर्ण पदक नहीं जीतते, Indians do not win the gold medals, बिल्कुल सही नहीं है भाई। उसने बात किसके बारे में की है कि कुछ और अधिक गोल्ड मेडल हम जीत सकते हैं, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि भारतीय स्वर्ण पदक जीतते ही नहीं है। ये बिल्कुल आपका क्या हो गया, गलत हो गया। ठीक है, दूसरा क्या है, खेल कूद को अधिक प्रोत्साहन से निष्पादकता में सुधार होगा। ठीक है ना, the output will be improved because of the encouragement of sports. दूसरी चीज है कि अगर हम खेल कूद में क्या करेंगे, इनका प्रोत्साहन करेंगे, तो जो हमें आउटपुट मिल रहा है उसमें क्या होगा, और ज्यादा सुधार होगा, बिल्कुल होगा। बी नंबर आपका क्या बिल्कुल सही है। तो क्या हो जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कौन सा, ऑप्शन नंबर बी का मतलब है केवल सेकंड मान्य हो जाएगा। कौन सा मान्य हो जाएगा भाई, सेकंड आपका बिल्कुल मान्य हो जाएगा। ठीक है, चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक वक्तव्य दिया गया है जिसके आगे दो पूर्वानुमान फर्स्ट और क्या दे रखे हैं, सेकंड दे रखे हैं। ठीक है ना, आपको विचार करना है कि व्यक्तित्व सत्य है चाहे वह सामान्यतः ज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत होता हो। आपको निर्णय करना है कि दिए गए पूर्वानुमानों में से कौन सा निश्चित रूप से सही वक्तव्य निकल सकता है। अपने उत्तर को दिए हुए चार विकल्पों में से निर्दिष्ट कीजिए, ठीक है ना। आपको जो चार ऑप्शन दे रखा है उसी के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, इनका आंसर देना है कौन सा होगा। If in the following question a statement is given and then two assumptions first and second are given, you have to consider to be different from the actual fact, then determines which of the आपका जो करेक्ट है उसके बारे में आपको सही आंसर देना है जो आपका सही होगा। तो पहला देखो, यदि लोग बुद्धिमान हो तो उन्हें सर्जनशील होना चाहिए। यदि लोग बुद्धिमान हो तो उन्हें सर्जनशील होना चाहिए। If the people are intelligent they should be creative. यदि लोग बुद्धिमान है तो उनको क्या होना चाहिए, ज्यादा सर्जनशील होना चाहिए। क्या ये आपका क्या दे रखा है, कथन दे रखा है। इस कथन के अकॉर्डिंग आप इसका बताओगे कि ये सही है या गलत है, ठीक है ना। आगे क्या दे रखा है, पूर्वानुमान देखो, पहला, सर्जनशीलता और बुद्धिमत्ता परस्पर संबंधित है। Creativity and intelligence are correlated. सृजनशील लोग बुद्धिमान होते हैं, क्रिएटिव पीपल आर इंटेलिजेंट। अब देखो इसमें दे रखा है कि यदि लोग बुद्धिमान है तो उन्हें क्या होना चाहिए, सर्जनशील होना चाहिए। सीधी सी बात क्या आ गई कि जो आपके बुद्धिमान होंगे वो किसके प्रोपोर्शनल होंगे, वो आपके समानुपाती होंगे, किसके, सर्जनशील के। सर्जनशील के क्या होंगे वो, वो होंगे आपके समानुपाती। यानी बुद्धिमान और सर्जनशील का क्या होगा, आपस में सीधा सीधा रिलेशन होगा या संबंध होगा। तो पहला आपको दे रखा है कि सर्जनशीलता और बुद्धिमत्ता परस्पर संबंधित है, बिल्कुल है। कैसे पता किया, स्टेटमेंट से, ठीक है ना। क्रिएटिविटी क्या होती है और इंटेलिजेंस एक दूसरे से रिलेटेड होती है। आगे दे रखा है सर्जनशील लोग बुद्धिमान होते हैं। सर्जनशील लोग बुद्धिमान होते हैं, ये जरूरी नहीं है आपका ना। पहला तो आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, क्रिएटिव पीपल्स आर इंटेलिजेंट। तो ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है केवल फास्ट मान्य है, यानी ओनली फर्स्ट इज करेक्ट या ओनली सेकंड इज करेक्ट, केवल सेकंड मान्य है, या बोथ आर करेक्ट या नाइदर या नन आर करेक्ट। तो आप इसमें कौन सा सही करोगे? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका सही हो जाएगा, ठीक है ना। तो सिक्स में क्या आ जाएगा? ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। एक वक्तव्य दिया गया है जिसके आगे दो पूर्वानुमान फर्स्ट और सेकंड निकाले गए हैं। आपको विचार करना है कि व्यक्तित्व सत्य है चाहे वह सामान्यतः ज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत होता हो। आपको निर्णय करना है कि दिए गए पूर्वानुमानों में से कौन सा निश्चित रूप से दिए गए व्यक्तित्व से निकाला जा सकता है। आपने उत्तर को दिए हुए चार विकल्पों में से निर्दिष्ट कीजिए, यानी चार जो आपको विकल्प दिए गए हैं उसमें से ही आपको क्या करना है, इसका आंसर बताना है। अपने पूरा का पूरा कहां फोकस होना चाहिए, स्टेटमेंट यानी कथन पर। अगर हमें यह समझ में आ गया कि कथन क्या कह रहा है तो उससे पहले का पूर्वानुमान हम लगा सकते हैं, ठीक है ना, उसके पहले का जो अनुमान है वो हम लगा सकते हैं। देखो क्या दे रखा है स्टेटमेंट, अधिकांश ग्रामवासी अशिक्षित है और इसलिए अंधविश्वासी है। अब देखो कथन को पढ़ने के बाद आपको है ना दोनों लाइनें और शब्द यानी एंड शब्द से जोड़ी गई है, और जब कभी भी और से जोड़ी जाए इसका एक सीधा सा मतलब होता है कि दोनों आपस में किसी न किसी प्रकार रिलेटेड है, संबंधित है ना, दोनों का कोई ना कोई संबंध है। कथन दोबारा देखो कि अधिकांश ग्रामवासी क्या है, अशिक्षित है, और ग्रामवासी अशिक्षित है इसीलिए क्या है वो अंधविश्वासी है। संबंध किसका हो गया, अशिक्षित और अंधविश्वासी का, कि ग्रामवासी गांव वाले लोग जो है अंधविश्वासी होते हैं, कारण क्या है कि वो अशिक्षित होते हैं, ठीक है ना। इसमें देखो पूर्वानुमान में पहला, शिक्षा के तर्क संगत चिंतन में वृद्धि होती है। The logical thinking increases due to the education, यानी शिक्षा से क्या होता है, आपके जो सोचने समझने की जो, जो होती है ना उसमें क्या होती है, वृद्धि होती है पावर में। क्या ये सही है? दूसरा है ग्रामवासी विद्यालय नहीं जाते।
अब पहली बात रियल में हम सत्य मान सकते हैं, लेकिन कथन में उसके बारे में कुछ नहीं दिया गया तो मैं उसको बिल्कुल सच नहीं मानूँगा पहली बात को, ठीक है ना, पहली बात को सच नहीं मानेंगे। अब दूसरा क्या बोले हैं कि अधिकांश ग्रामवासी अशिक्षित है, और अशिक्षित कब होंगे? जब वो विद्यालय यानी स्कूल नहीं जाएँगे। तो दूसरा निष्कर्ष आपको यही दिया गया है, क्या दिया गया है कि ग्रामवासी विद्यालय नहीं जाते, the villagers do not go to the schools, बिल्कुल नहीं जाते। तो मैं बोल सकता हूँ कि दूसरा आपका सही है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। आगे देखते हैं क्या होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आगे आपको दे रखा है एक व्यक्तित्व दिया गया है जिसके आगे चार पूर्वानुमान ए, बी, सी और डी दिए गए हैं। आपको विचार करना है कि व्यक्तित्व सत्य है चाहे वह सामान्यतः ज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत होता है। आपको निर्णय करना है कि दिए गए व्यक्तित्व में से कौन सा निश्चित रूप से सही पूर्वानुमान निकाला जा सकता है, अपने उत्तर को निर्दिष्ट करें, ठीक है ना। यानी आपको एक स्टेटमेंट दिया गया है, उससे आपको कुछ इस बार चार पूर्वानुमान दिया गया है, आपको बस ये बताना है कि उसमें से आपका कौन सा सही है, ए, बी, सी या डी, कौन सा सही होगा। पहला देखो स्टेटमेंट क्या दे रखा है, किशोर बच्चों के विकास में टेलीविजन का बहुत प्रभाव पड़ता है, ठीक है ना। इसने क्या दे रखा है कि किशोर बच्चों के विकास में किसका प्रभाव पड़ता है, टेलीविजन का बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। तो क्या ये बात सत्य है या असत्य है हमें नहीं पता, लेकिन हम इस चीज को क्या करेंगे, बिल्कुल सही मानेंगे, ठीक है ना। Television effects in the development of teenage childrens, ठीक है। उसके बाद पूर्वानुमान देखो, उसी पर आपको क्या करना है, आंसर देना है। पहला पूर्वानुमान देखो क्या है, पहला देखा है कि टीवी देखने वाले बच्चों पर माता-पिता को नियंत्रण रखना चाहिए। क्या ये बात सही है क्या? Parents should control the TV watching children. अब ये सही गलत का फैसला कैसे करोगे? स्टेटमेंट से। स्टेटमेंट ने सीधा बोल रखा है कि किशोर बच्चे होंगे ना, उनके विकास में टेलीविजन का बहुत प्रभाव पड़ा है, पड़ता है हमेशा ना। अगर उन पर टेलीविजन का प्रभाव पड़ता है तो जो बच्चे टीवी देखते हैं उनके माता-पिताओं का उन पर क्या होना चाहिए, कंट्रोल होना चाहिए। पहला आपका सही है, इसमें भी ये देखना कि कौन सा ज्यादा सही लग रहा है ना। दूसरा देखो, किशोर बच्चे को टीवी के कार्यक्रम नहीं देखने देना चाहिए। The teenage children should not watch the TV programs. ये कोई इसका सॉल्यूशन नहीं है, है ना, ये सॉल्यूशन नहीं, ये तो वही बात हो गई कि किसी पर्सन को क्या है, कोई ना कोई बीमारी है तो हम ये सोचे कि उस आदमी को ही हम खत्म कर देते हैं ना। आदमी को खत्म नहीं करना, बीमारी को खत्म करना है। वही चीज है कि टीवी देखने कार्यक्रम जो आ रहे हैं वो बच्चे देख सकते हैं, लेकिन किसके अंडर कंट्रोल है, पेरेंट्स के अंडर कंट्रोल में, ठीक है। तो दूसरा अपना गलत हो गया। तीसरा देखो, टीवी किशोर बच्चों की शैक्षिक प्रग-, प्रगति पर पूरा प्रभाव डालता है, यानी एजुकेशन प्रोग्रेस होता है उस पर क्या है, बुरा प्रभाव डालता है, बैडली इफेक्ट करता है। क्या बिल्कुल कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता, दोनों चीज है, ज्यादा हम इसको सही नहीं मान सकते। चौथा है, टीवी के कार्यक्रम बनाते समय बच्चों के विकासात्मक और नैतिक पहलुओं को ध्यान में रखना चाहिए, यह भी आपका एक सजेशन हो सकता है। लेकिन पूरा अगर मैं इसके अकॉर्डिंग बोलूं आपको तो कौन सा हो जाएगा, ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा आपका करेक्ट, ठीक है। कौन सा हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्या दे रखा है, अगला आपको दे रखा है कि एक व्यक्तित्व दिया गया है जिसके आगे दो पूर्वानुमान फर्स्ट और सेकंड दिए गए हैं। आपको विचार करना है कि वक्तव्य सत्य है चाहे वह सामान्यतः ज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत होता हो। आपको निर्णय करना है कि दिए गए पूर्वानुमानों में से कौन सा निश्चित रूप से वक्तव्य में निहित है। अपने उत्तर को दिए हुए चार विकल्पों में से निर्दिष्ट कीजिए, ठीक है ना। आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, उसी में से आपको सही या गलत का देखना है। सभी बच्चे आइसक्रीम पसंद करते हैं और कुछ बच्चे चॉकलेट पसंद करते हैं। जो आपका कथन है वो क्या दे रखा है कि सभी बच्चे क्या करते हैं, आइसक्रीम बच्चे पसंद करते हैं और कुछ बच्चे क्या आपके यहाँ चॉकलेट भी पसंद करते हैं। पहला है, जो बच्चे चॉकलेट पसंद करते हैं वे आइसक्रीम भी पसंद करते हैं। इसको हम है ना एक वेन डायग्राम से भी दर्शा सकते हैं। क्या बोला है, सभी बच्चे हैं, जैसे ये सारे बच्चे, ये क्या पसंद करते हैं? आइसक्रीम आइसक्रीम करते हैं। कुछ बच्चे क्या पसंद करते हैं? चॉकलेट करते हैं। ये लो, ये आपका डायग्राम हो गया, ये आगे हम सब पढ़ेंगे, ठीक है ना। All the children like ice cream and some children like chocolates. पहला देखो, जो बच्चे चॉकलेट पसंद करते हैं वे आइसक्रीम भी पसंद करते हैं। भाई सभी बच्चे आइसक्रीम के अंदर आ गए, तो जो बच्चे चॉकलेट करेंगे वो आइसक्रीम भी पसंद करेंगे, बिल्कुल करेंगे। The children who like chocolates they like ice cream too, बिल्कुल बात सही है। दूसरा देखो, पिंकी चॉकलेट पसंद नहीं करती परंतु वह आइसक्रीम पसंद करती है, यह भी सही हो सकता है कि उसने बोला था कि सभी बच्चे क्या पसंद करते हैं, आइसक्रीम करते हैं, और उनमें से कुछ बच्चे हैं जो चॉकलेट पसंद करते हैं, तो ये बात भी आपके बिल्कुल सही हो सकती है, ठीक है ना। तो दूसरी भी सही हो सकती है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा जिसमें दोनों सही हो? पहला है केवल फर्स्ट नहीं होगा, केवल सेकंड नहीं होगा। सी नंबर ऑप्शन क्या है? पहला और तीसरा दोनों सही है, पहला और तीसरा दोनों सही है, और यही आपका सही हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो, इसमें क्या दे रखा है आपको कि कथन दे रखा है कि एक विवाह के सत्कार समारोह में भोजन के बाद बहुत से लोग बीमार पड़ गए और उन्हें तत्काल पास के सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों, अस्पतालों में ले जाया गया, ठीक है ना। So many people become sick after they had a food in marriage, ठीक है, and they were immediately admitted to the government and private hospital nearby. एक शादी का क्या था, फंक्शन था, उसके अंदर क्या हुआ, भोजन के बाद बहुत से लोग बीमार पड़ गए, है ना। तो उसको कहाँ एडमिट कराए गए, तत्काल पास के सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में उनको क्या करवाया गया, एडमिट करवाया गया, ठीक है ना। आपको ये बताना है कि इसमें कौन सा सही होगा। तो पूर्व धारणा में पहला देखो कि प्रभावित लोगों के रिश्तेदार उन्हें सरकारी अस्पताल में ले जाने से इनकार करेंगे, ठीक है ना। हमें अभी तक ये नहीं पता कि इनकार करेंगे या नहीं करेंगे। दी रिलेटिव्स क्या करेंगे, of affected people were denying from admitting them to the government hospitals. दूसरा है निकटवर्ती अस्पताल सभी प्रभावित लोगों का उपचार कर सकेगा, ठीक है ना। जो पास में होगा वहीं तो ले जाएँगे ना, अपने भी कहीं कोई बीमार हो जाए तो सबसे पहले कहाँ लेके जाते हैं, सबसे पहले जो पास वाला हॉस्पिटल है उसी में लेके जाएँगे, ठीक है।
Online system is helpful to appoint the more suitable candidates, ठीक है। देखो अगर केवल पूर्व धारणाएं फास्ट अंतर्निहित है, यानी ये तो बात सही है कि पहले का कोई मतलब नहीं, दूसरा आपका बिल्कुल सही है, तो कौन सा हो जाएगा? अगर केवल पूर्व धारणाएं सेकंड अंतर्निहित है, यानी कौन सा फॉलो करता है? सेकंड आर फॉलो, यही इसका क्या हो जाएगा आपके आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आगे क्या दे रखा है। बहुत सी संस्थाओं ने परीक्षा की ऑनलाइन पद्धति अपना ली है, ठीक है ना। स्टेटमेंट दे रखा है so many institutes have adopt the online system for examination. बहुत सी संस्थाओं ने परीक्षा की ऑनलाइन पद्धति अपना ली है, ये आपका स्टेटमेंट है यानी कथन है। आगे देखो इसकी पूर्व धारणाएं। पहला, हो सकता है देश के सभी भागों के उम्मीदवार कंप्यूटर में पारंगत हो, ठीक है ना। It is possible that the people from all the regions of the India are expert in computers. दूसरा, परीक्षा की ऑनलाइन पद्धति से अधिक योग्य लोगों को भर्ती करने में मदद मिलती है। Online system is helpful to appoint the more suitable candidates, ठीक है ना। इसमें आपको देखना है कि सही कौन सा हो जाएगा। इसमें आपको क्या देखना है कि सही कौन सा हो जाएगा। चलो देखते हैं। हो सकता है देश के सभी भागों के उम्मीदवार कंप्यूटर में पारंगत हो यानी एक्सपर्ट हो, कोई पक्का नहीं है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है ना इसका। दूसरा, परीक्षा की ऑनलाइन पद्धति से अधिक योग्य लोगों को भर्ती करने में मदद मिलती है। ये दोनों ही इसके कारण नहीं हो सकते, है ना, ये दोनों ही कारण हम इसके नहीं मान सकते। तो क्या हो जाएगा, न तो पूर्व धारणाएं फास्ट होगी न ही पूर्व धारणाएं आपकी सेकंड होगी, यानी डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि हम नहीं पता कि पहला होगा या दूसरा होगा। चलें आगे, नेक्स्ट देखो, इसमें आपको क्या दे रखा है, स्टेटमेंट दे रखा है कि राजनीतिज्ञ लोगों के मतों से धनवान बन जाते हैं, ठीक है ना। स्टेटमेंट में क्या दे रखा है कि राजनीतिज्ञ लोगों के मतों से, वोटों से धनवान बन जाते हैं। The politician become rich due to the public votes. पूर्वानुमान में देखो क्या होगा, लोग राजनीतिज्ञों को धनवान बनाने के लिए मत देते हैं। दूसरा हो जाएगा राजनीतिज्ञ अपने गुणों से धनवान बन जाते हैं। The people vote to make the politician rich, the politician become rich because of their skill and virtue, ठीक है ना। अब आपको स्टेटमेंट क्या दे रखा है कि राजनीतिज्ञ क्या होता है कि लोगों के वोटों से क्या बन जाते हैं, धनवान बन जाते हैं। अब ये पूरी बात सही है या गलत है नहीं पता, इसको हम सत्य मानेंगे या गलत मानेंगे, इसके बारे में चर्चा करते हैं, ठीक है ना। तो इसके बारे में देखो क्या हो सकता है, लोग राजनीतिज्ञों को धनवान बनाने के लिए मत देते हैं। भाई इसके अनुसार, स्टेटमेंट के अनुसार तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है ना। क्यों स्टेटमेंट ही अपने को ये बोल रहा है कि राजनीतिज्ञ धनवान कब बनते हैं, जब लोग उनको वोट देते हैं। यही काम हम कर रहे हैं उनको धनवान बनाने के लिए। दूसरा है राजनीतिज्ञ अपने गुणों से धनवान बन जाते हैं, क्या ये सही है क्या? दी पॉलिटिशियन बिकम, ठीक है ना, तो इसका भी कंफर्म नहीं है। ये राजनीतिज्ञ क्या होता है, धनवान बनते हैं, लेकिन लोगों को थोड़ी पता है कि वो धनवान बनेंगे इसलिए हम उनको वोट दें। तो पहला गलत है। दूसरा है राजनीतिज्ञ अपने गुणों से धनवान बन जाते हैं, बिल्कुल बन जाते हैं, ठीक है ना। धनवान बन जाते हैं क्या? कभी नहीं बनते। तो आपके दोनों गलत हो जाएंगे, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, अंतर्निहित नहीं है, ठीक है ना, नन ऑफ दीज, ये वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस बार भी आपको क्या दे रखा है, स्टेटमेंट दे रखा है, और स्टेटमेंट के अंदर ही आपको क्या दे रखा है, इन्होंने कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं, ठीक है ना, जिसको हम देखेंगे कि ये सही है या गलत है। एक व्यक्तित्व दिया गया है जिसके आगे दो पूर्वानुमान फर्स्ट और सेकंड दिए गए हैं। कौन कौन से दिए हैं? दो पूर्वानुमान दिए गए हैं, ठीक है ना।
आपको विचार करना है कि व्यक्तित्व सत्य है चाहे वह सामान्यतः ज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत होता हो। आपको निर्णय करना है कि दिए गए व्यक्तित्व में से कौन सा निश्चित रूप से सही पूर्वानुमान निकाला जा सकता है। अपने उत्तर को निर्दिष्ट कीजिए। In the following questions a statement is given and then two assumptions, first and second, are given. You have to consider the statement as true though it seems to be different from the actual fact. Then determine which of the assumptions can be definitely correct. Select the options as your answer. वही बात है, आपको दे रखा है स्टेटमेंट, स्टेटमेंट से आपको क्या निकालना है, निष्कर्ष का पता करना है कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। पहला देखो, एक ही दे रखा है स्टेटमेंट कि सैद्धांतिक शिक्षा से आर्थिक प्रगति नहीं होती और इससे देश में आत्मविश्वास और धन की निरंतर हानि होती है। ठीक है ना, सैद्धांतिक शिक्षा से क्या नहीं होता, आर्थिक प्रगति नहीं होती और इससे देश में आत्मविश्वास और धन की निरंतर हानि होती है। Economical progress is not achieved from the theory educations and it continuously leads to the loss of confidence and money in the country. ये आपको कथन दे रखा है जिसको आपको क्या करना है, सही मानना है, सत्य मानना है। ठीक है, पूर्वानुमान में पहला देखो, आत्मविश्वास के विकास और आर्थिक विकास में गहरा संबंध है। Confidence development and economical development are deeply related. दूसरा है, आत्मविश्वास के विकास में सैद्धांतिक शिक्षा का अमूल्य योगदान है। There is a great contribution of theoretical education in the development of confidence. क्या इससे कुछ पता चल रहा है कि पहला और दूसरा सही होगा या गलत होगा? ठीक है ना, पहला या दूसरा सही होगा या गलत होगा हमें कुछ पता नहीं चल रहा। ठीक है ना, यानी साफ-साफ हमें यही दिख रहा है कि इसके अकॉर्डिंग हमारा दोनों ही क्या हो जाएँगे, गलत हो जाएँगे। दोनों गलत कौन से में है? None of first and second is correct. एक और दोनों भी क्या नहीं है, दोनों ही करेक्ट नहीं है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, डी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। कौन सा? Option number D is a correct answer. चलें आगे, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अब की बार स्टेटमेंट कथन क्या दे रखा है? औद्योगिक विकास में असंतुलन के शिकार अधिकांश आर्थिक रूप से कमजोर, पढ़े लिखे और अनपढ़ लोग होते हैं। यानी जितने भी औद्योगिक विकास में असंतुलन के शिकार है वो सारे के सारे क्या है, या तो कमजोर पढ़े लिखे, इसका मतलब क्या हुआ, बहुत कम पढ़े लिखे हैं, या फिर मैं ये बोल सकता हूं वो सारे के सारे क्या है, अनपढ़ है, सारे के सारे क्या है, अनपढ़ है, ठीक है ना। तो चलो इसमें देखते हैं। The victims of imbalance in the industrial development are generally illiterate and literate economical weaker people. पहली पूर्वधारणाएं क्या दे रखी है, भारत में औद्योगिक विकास मुख्य रूप से राजनीतिक सोच के अनुसार हुआ है। Industrial development in India is mainly according to the political thinking. दूसरा है, जनजातीय लोग सदा ही औद्योगिक विकास से, से प्रतिकूल रूप से प्रभावित होते हैं। The scheduled tribe people are always adversely affected by the industrial development. तो देखो क्या स्टेटमेंट था कि औद्योगिक विकास में असंतुलन के शिकार अधिकांश आर्थिक रूप से कमजोर पढ़े लिखे और अनपढ़ लोग होते हैं। तो पहला दे रखा है भारत में औद्योगिक विकास मुख्य रूप से राजनीतिक सोच के अनुसार हुआ है। किसके अकॉर्डिंग हम इसको सत्य मान सकते हैं? बिल्कुल नहीं मान सकते भाई, कोई चीज ही नहीं है जिसके अकॉर्डिंग क्या करें हम इसको सत्य माने, ठीक है ना। दूसरा है, जनजातीय लोग सदा ही औद्योगिक विकास से प्रतिकूल रूप से प्रभावित होते हैं, इसके बारे में भी हमें नहीं पता। दोनों के बारे में ही कथन में कुछ नहीं दे रखा, कथन में दोनों के बारे में कुछ नहीं दे रखा, तो हम इसको सत्य नहीं मान सकते। तो क्या हो जाएगा, डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, नाइदर फर्स्ट नॉर सेकंड इसका सही आंसर हो जाएगा। एक कथन के आगे दो पूर्वानुमान दिए गए हैं, आपको निर्णय करना है कि दिए गए कथन में कौन सा पूर्वानुमान निहित है, अपने उत्तर को निर्दिष्ट कीजिए। Two assumptions are given after a statement. You have to determine which of the is correct. Mention your answer. Statement देखो, सारा खेल इसी का स्टेटमेंट कथन का। धनी लोग दिल का दौरा पड़ने में अधिक प्रवृत्त होते हैं।
धनी लोग दिल का दौरा पड़ने में अधिक प्रवृत्त होते हैं। इसका मतलब क्या है कि भाई धनवान लोग होते हैं उनको दिल का दौरे ज्यादा पड़ते हैं, ठीक है ना, कथन के अनुसार ये है और ये रियलिटी भी है, ठीक है, लेकिन अपने को चलना है स्टेटमेंट यानी कथन के अनुसार। Rich people are very commonly suffering from heart attack. इसका पूर्वानुमान में पहला देखो, धनी लोगों में अधिकांश मौतें दिल का दौरा पड़ने से होती है। Most of the deaths of rich people are due to heart attack. बिल्कुल सही है, किसके अकॉर्डिंग है? कथन यानी स्टेटमेंट के अनुसार ये चीज आपकी क्या हो जाएगी, बिल्कुल सही हो जाएगी। यानी पहले वाले पूर्वानुमान को मैं क्या मान सकता हूं कि बिल्कुल सही है, करेक्ट है, ठीक है। दूसरा देखो, निर्धन लोगों को दिल के दौरे नहीं पड़ते, नाम है अधिक, यानी अधिकांश मौतें इसके कारण है। इसका मतलब ये नहीं है कि जो गरीब है, जो निर्धन है, उनको दिल के दौरे नहीं पड़ते, उनको भी पड़ते हैं, लेकिन परसेंटेज क्या होता है, कम होता है। किससे कंपेयर में? रिच पीपल के कंपेयर में। Poor people do not suffer the heart attack. तो इसमें क्या हो जाएगा आपका, पहला सही दूसरा गलत, यानी ओनली फास्ट इज करेक्ट। तो इसमें क्या हो जाएगा, ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। Option number A is correct answer. आगे देखो क्या दे रखा है, यह मानते हुए कि कथन हर पुस्तकालय में पुस्तकें होती है सही है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन निश्चित रूप से सही है? आपको यह बताना है कि 100% आप किसके बारे में श्योर हो कि वो चीज आपकी बिल्कुल सही है। Consider the statement true, there are books in each library, which of the following statement is definitely true. यानी आप 100% किसके बारे में बोल सकते हो कि वो बिल्कुल सही है। पहला देखो, पुस्तकें केवल पुस्तकालय में होती है, books are only in the libraries, कोई पक्का नहीं है, कहीं भी हो सकती है। कोई पुस्तकालय पुस्तकों के बिना नहीं होता, none of a library is without books, बिल्कुल सही है। कुछ पुस्तकालयों में पाठक नहीं होते, there are no readers in some libraries, नहीं मान सकते। पुस्तकालय केवल पुस्तकों के लिए होता है, libraries are for books only, ये भी नहीं मान सकते। तो इसके अकॉर्डिंग अपना सही कौन सा हो जाएगा, बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। कौन सा? बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, कठिनाइयों तथा जीवन की तेज गति के परिणाम स्वरूप आपकी पाचन प्रणाली प्रभावित हो जाती है। कथन में दे रखा है कि our diet system gets affected because of the difficulties and fast life. किसके कारण? कठिनाइयों और जीवन की तेज गति के परिणाम स्वरूप आपकी पाचन प्रणाली क्या हो जाती है? प्रभावित हो जाती है। ये आपको देखना है कि सही है या गलत है। ये आपको क्या दे रखा है? कथन दे रखा है ना, कथन का ये दे रखा है। आगे देखो, पूर्वानुमान में पहला है जीवन में कठिनाइयां है, life is full of difficulties, ठीक है। दूसरा है पाचन प्रणाली की सुरक्षा व्यवस्था नहीं है, we do not have the security system of ancient time. कोई तो पहला है जीवन में कठिनाई है, और बिल्कुल है जीवन में कठिनाइयां क्या होती है, इसने दे रखा है कठिनाइयों के परिणाम स्वरूप आपकी पाचन प्रणाली क्या हो जाती है, प्रभावित। क्या दूसरा इसका सही है? बिल्कुल नहीं है। यानी अकॉर्डिंग टू किसके स्टेटमेंट, कथन के अनुसार आपका कौन सा हो जाएगा, केवल फास्ट ही पूर्वानुमान है, ठीक है ना, पहला आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आज की क्लास हम यहीं समाप्त करते हैं, कल मिलेंगे इसी क्लास के साथ, तब तक धन्यवाद।